Everyone, welcome to beat the street. आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी कंपनी के बारे में जो बन सकती है NEXT NAZARA TECHNOLOGIES। जी हाँ, इस वीडियो में हम लोग इसके बारे में बात करेंगे और यहाँ पे जानेंगे ये कंपनी कैसी है, क्या है, क्या करती है और इसमें आपको क्या करना चाहिए और यहाँ पे इसके क्या ग्रोथ प्रोस्पेक्ट है। ये एक बहुत ही छोटी मोटी कंपनी है जिसका मार्केट कैप अगर आप देखोगे तो लगभग तेरह सौ करोड़ का मार्केट कैप है, तो ज़्यादा बड़ी कंपनी तो है नहीं। बट यहाँ पे क्या हुआ है, पिछले एक जो छः महीने में यहाँ पे अगर अपन बात करें तो यहाँ पे एक बहुत बड़ा मूवमेंट आया है। ठीक है, हम लोग ने जब कवरेज चालू करा था, जो हमने लास्ट वीडियो बनाया था वो करीबन यहाँ पे बनाया था, जो कि जब इसका भाव था सेवेंटी एट्टी के लगभग। ठीक है, तो वहाँ पे हम लोग ने इसको कवरेज स्टार्ट किया था और जो आप पहले वाला वीडियो देखोगे ना वो भी काफ़ी डिटेल्ड है। बट फिर जैसे ये वन ट्वेंटी फाइव के लेवल्स टच किए थे तो हम लोग ने बोला था अब एक बार यहाँ पे सौ से एक सौ बीस में हम लोग ने बोला था कि आप निकल जाइए। और फिर ये जो स्टॉक है अगर आप देखोगे तो वापस है ना सौ के नीचे आया था, लगभग नब्बे रुपए के नीचे आया था और हम लोग तब से इसको ट्रैक कर रहे हैं। बट अभी वापस ये एक सौ छब्बीस गया और हम लोग वेट कर रहे थे रिजल्ट्स का, क्योंकि हमको थोड़ा डाउट था रिजल्ट्स पे और बिल्कुल वैसे ही हुआ है। हमारी जो एक्सपेक्टेशंस थी ये रिजल्ट्स उतने अच्छे नहीं है और यहाँ पे क्यू ऑन क्यू और वाई ओ वाई बेसिस पे कंपनी ने खराब परफॉर्म किया है। मैं बात कर रहा हूँ ONMOBILE GLOBAL कंपनी की। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। चलो, ONMOBILE के रिजल्ट्स थोड़े ख़राब आए हैं और ये सारी चीज़ें हो रही है, बट यहाँ पे ये जो कंपनी है ना इस पे अपने को ट्रैक रखना पड़ेगा, क्योंकि ये हो सकती है बाय ऑन डिप्स की कैंडिडेट। अगर आप देखोगे तो कंपनी ने बहुत सारी चीज़ें लॉन्च करी है, नई नई तरह की। अगर आप देखोगे तो चीज़ें यहाँ पे कंपनी ने लॉन्च करी है और यहाँ पे कुछ नए एक्विजिशंस किए हैं, जिसके कारण ये एक अच्छा खासा कैंडिडेट हो सकता है। बट अपने को जैसे रिजल्ट ख़राब है तो यहाँ पे एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलेगी यहाँ पे बाय ऑन डिप्स करने की। ये सारी चीज़ें मैं आपको समझाऊंगा कैसे क्या होगा। तो चलिए, सबसे पहले अपन यहाँ पे कंपनी का अगर आपको ओवरव्यू अगर आप देखना है तो कंपनी का ओवरव्यू की बात करें तो देखो यहाँ पे कंपनी के 2.7 कस्टमर बिलियन रीच है, 84 मिलियन इनके एक्टिव यूजर्स हैं, 98 कस्टमर्स हैं, 56 कंट्रीज में ये लोग काम करती है, 19 मिलियन इनके ऐप्स इंस्टॉल्स है और 1.9 मिलियन इनकी बिलियन की इनकी डिजिटल रीच है। यहाँ पे दो फिगर ने जिसको मेरे को बहुत ज़्यादा यहाँ पे प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन में डाला है या फिर जो मेरे को बहुत ख़राब लगे वो है 98 कस्टमर और 56 कंट्रीज। इससे पहले वाले क्वार्टर में जब कंपनी ने डिस्क्लोज किया था तो 78 यहाँ पे कंट्रीज बताई थी आई थिंक सो, और यहाँ पे जो 148 की जगह 143 कस्टमर्स बताए थे। अगर किसी को बिलीव नहीं होता है तो वो प्लीज़ यहाँ पे ये मैं दिखा देता हूँ, ये देखो यहाँ पे बताया था कंपनी ने 143 कस्टमर्स और यहाँ पे बताया था 74 कंट्रीज। बट अब ये एकदम से इतने से एक ही क्वार्टर के अंदर इतने सारे कस्टमर, लगभग अगर आप देखोगे तो करीबन करीबन 45 कस्टमर यहाँ से चले गए हैं। तो ये मेरे को थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे लग रहा है। और ये कंपनी अभी बी टू बी फोकस में, मतलब बिजनेस टू बिजनेस फोकस में है, तो यहाँ पे अगर 50% लगभग यहाँ पे कस्टमर्स का जाना थोड़ा मेरे को बेकार लगा और हो सकता है ये कंपनी को पसंद ना आए और मतलब शेयर होल्डर्स को पसंद ना आए। और इसी कारण अगर आप देखोगे ना क्वार्टर थ्री के अंदर जो रिजल्ट्स रहे हैं वो कंपनी के खराब रहे हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे कंपनी के बिजनेस को सम-, समझते हैं। देखो कंपनी क्या क्या करती है, कंपनी टोन वीडियोस जो रिंगटोन्स वगैरह होती है ना उसका काम करती है, टोन और कॉन्टेस्ट वगैरह और यहाँ पे वीडियोस वगैरह का काम करती है। ये इनका एग्जिस्टिंग पोर्टफोलियो था।
फिर कंपनी यहाँ पे रोबो, ये इनका रोबो और ये एपलैंड, ये इनकी दो नई सब्सिडरीज है जो इनने खरीदी है। ये एआई और क्लाउड स्ट्रीमिंग का काम करती है। फिर चैलेंजेस एरिना, ये कंपनी ने अभी अप्रैल 21 में लॉन्च किया है। ये बी टू बी फोकस्ड है। अगर आप देखोगे तो ये वाला जो बिजनेस है ना, ये बी टू बी है, बट यहाँ पे कस्टमर को यहाँ पे ओवरऑल यहाँ पे कंपनी करेगी, ठीक है। तो अभी यहाँ पे मैं क्या बताता हूँ, यहाँ पे ये जो कंपनी है ना चैलेंजेस एरिना वाला, ये मोबाइल क्विज गेम है जो ऐप इनने नया लॉन्च किया है। ये यहाँ पे टेलीकॉम पार्टनर्स के साथ करेगी और बड़ी बड़ी कंपनीज के साथ करेगी, ओटीटी जो प्लेटफॉर्म होते हैं फॉर एग्जाम्पल जी फाइव या फिर अपना अल्ट बालाजी वगैरह वैसे। और ऑनमो जो है ये इनका एक बी टू सी प्लेटफॉर्म है, basically mobile cloud gaming platform है ई स्पोर्ट्स और सोशल प्ले के लिए, और ए आई बेस्ड है। और यहाँ पे इसका जो लॉन्च होगा, बीटा लॉन्च होगा मई 21 में होगा, मतलब एक लगभग छः सात महीने लगेंगे इसको यहाँ पे कॉमर्शियलाइज करने में। अगर हम बात करें चैलेंजेस एरिना पिछले साल लॉन्च किया गया था, बीटा लॉन्च जो उसका हुआ था वो पिछले साल हुआ था, और अब उसको यहाँ पे अप्रैल 21 में इसको यहाँ पे कॉमर्शियलाइजेशन कर देंगे, मतलब अब पैसे मिलने लग जाएंगे। कंपनी के मैनेजमेंट वगैरह की अपन ज़्यादा बात नहीं करेंगे। बेसिकली अगर आप देखोगे तो कंपनी का जो यहाँ पे मैनेजमेंट है यहाँ पे काफ़ी स्ट्रॉन्ग है ओवरऑल जो मेरे को लग रहा है। अगर आप देखोगे ग्रुप सीएफओ वगैरह जो है ये अभी 2015 से हैं, ये 2020 से इनने सीईओ जो बने हैं वो ज्वाइन किया है। और उसी के अलावा यहाँ पे ये सारी चीज़ें। अच्छा, इनका इन्वेस्टमेंट रेशनल क्या है, बेसिकली कंपनी की यहाँ पे क्या क्या खासियत है, इनकी ग्लोबल रीच है, टोन्स बिजनेस जो रिंगटोन वाला बिजनेस होता है उसके अंदर इनकी डोमिनेट है, और वहीं पे इनको अपॉर्चुनिटी दिख रही है, इमर्जिंग टर्न अराउंड स्टोरी है, कंपनी खुद ही बोल रही है टर्न अराउंड स्टोरी है। और ये गेमिंग, मोबाइल गेमिंग और यहाँ पे इस पे फोकस करने वाली है। और आपको सभी को पता है इंडिया में मोबाइल गेमिंग बहुत ही अंडर पेनिट्रेशन है। इनकी कैश फ्लो पोजीशन यहाँ पे काफ़ी अच्छी है अगर आप पिछले साल से कंपेयर करते हो, बट क्वार्टरली बेसिस पे कैश फ्लो थोड़े वीक रहे हैं। उसके पीछे रीज़न है कंपनी ने थोड़ा बहुत यहाँ पे नया एक्विजिशन किया है और वो सारी चीज़ें, कंपनी डेप्ट फ्री तो है ही, वो बात तो अलग है ही। चलिए प्रोडक्ट्स को अगर आप देखते हो तो ये tones, contest, video auditorial, B to B games, इस तरह की ऐप्स का ये काम करती है और इससे इनकी अर्निंग होती है, ठीक है। और जो नया गेम ये कंपनी लॉन्च करने वाली चैलेंजेस एरिना, जो कि बेसिकली ये लोग क्या करेंगे मैं आपको समझाता हूँ। इसके अंदर क्या होगा ना, ये पूरी मोबाइल गेम ऐप है और यहाँ पे क्या करेंगे, इस पे इस पे ऐप पे यहाँ पे लोगों को लाने के लिए ये बड़ी बड़ी टेलीकॉम कंपनीज के साथ पार्टनरशिप करेगी। जैसे अगर आपने, मैंने अभी नज़ारा की वीडियो में बताया था कि उनका टेलीकॉम सब्सक्रिप्शन का बेसिकली वो है, तो बिल्कुल ऐसे का ऐसे ही यहाँ पे ये कंपनी ने काम किया है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, कंपनी ने अभी ये जो बिजनेस है ये एक टेलीकॉम और एक ओटीपी मतलब ओटीटी जो कंपनी होती है, मतलब जो अपने अल्ट बालाजी, जी फाइव जैसी जो ये नेटफ्लिक्स वाली जैसी कंपनी होती है ना, उनके साथ ये लॉन्च किया है। यहाँ पे तीन डिप्लॉयमेंट अगर आप देखोगे तो प्रोग्रेस में है, दस टेलीकॉम कंपनीज के साथ बात चल रही है एशिया, यूरोप और मिडिल ईस्ट में। और वहीं पर अगर आप देखोगे, या अगर आप देखोगे यहाँ पे जो इसका जो ओवरऑल यूजर्स है वो 1.1 मिलियन यूजर्स है ओटीटी प्लेटफॉर्म की अगर हम देखेंगे दो महीने के अंदर। और यहीं पे तीन लाख पचास हज़ार ग्रॉस एडिशन हुए और एक लाख दस हज़ार इनके पेइंग सब्सक्राइबर्स हैं टेलीकॉम के अंदर। तो ये सारी चीज़ें ओवरऑल यहाँ पे आप देख सकते हो ये कैसा हेल्दी लॉन्च रहा है। और ऑनमो का यहाँ पे कंपनी ने बताया कि ये बी टू सी है, मतलब यहाँ पे आप खुद डायरेक्ट प्ले स्टोर से इसको डाउनलोड कर सकते हो। इसका बीटा वर्जन लॉन्च करेंगे ये लोग अभी मई ट्वेंटी वन को ये लोग लॉन्च करने वाले, ट्वेंटी नाइन गेम्स के साथ ये लोग लॉन्च करेंगे।
आई थिंक ये मतलब लॉन्च मतलब करेंगे नहीं, मतलब कर चुके हैं। 850 यूनिक मोमेंट्स है, बाकी वो सारी चीज़ें। अच्छा, कैश बैटल्स और मोनेटाइजेशन वगैरह Q2 मतलब आने वाला जो क्वार्टर टू होगा उसके अंदर इसको मोनेटाइज करने की ये लोग प्लान कर रहे हैं। और 20 टेलीकॉम के साथ ये लोग इसकी पार्टनरशिप करेंगे जहाँ पे ये लोग रीच बढ़ाएंगे और ये सारी चीज़ें। और ये वर्ल्ड का first A I create A I engine create based यहाँ पे अगर आप ये देखोगे तो ये ऐप है, ठीक है। फिनेंशियल्स अगर अपन देखेंगे तो मैं आपको बता देता हूँ फाइनेंशियल्स के बारे में। सबसे पहले अगर आप Q4 को यहाँ पे कंपेयर करते हो तो वो जो मैं आपको बताने वाला था, चलिए सबसे पहले एक बार मैनेजमेंट हाईलाइट्स देख लेते हैं। अगर आप देखोगे एफ वाई ट्वेंटी वन के लिए कंपनी का इबिटा, ऑपरेटिंग पैट और यहाँ पे पैट, कैश प्रॉफिट वगैरह जो ये है, ये सभी के अंदर डबल डिजिट ग्रोथ दिखी है ओवरऑल अगर आप देखोगे। और वहीं पे अगर आप देखोगे कॉस्ट ऑप्टिमाइजेशन के साथ कंपनी के यहाँ पे जो प्रॉफिटेबिलिटी मार्जिन है 1.5 टाइम से ग्रो हुए हैं। रेवेन्यू के अंदर यहाँ पे अगर आप देखोगे 6.6% क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे ड्रॉप हुआ है और 9.7% से वाई ओ वाई बेसिस पे यहाँ पे अगर आप देखोगे ये सारी चीज़ें हुई है। और बिल्कुल ऐसे ही नज़ारा में भी हुआ था, उनका क्वार्टरली बेसिस पे यहाँ पे रेवेन्यू कम हुआ है। वहीं पे अगर आप देखोगे कंपनी ने थोड़ी बहुत सेविंग्स वगैरह करी है। अगर आप देखोगे कॉस्ट रिडक्शन किया है 4.1% से क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे और 6.1% से किया है वाई ओ वाई बेसिस पे। वहीं पे मार्केटिंग कॉस्ट जो है बैंक वो इनकी वो बेसिकली कम हुई है और उसके साथ भी यहाँ पे ओवरऑल यहाँ पे कंपनी का काम हुआ है। ओवरऑल जो ऑपेक्स कॉस्ट है 6.8% से कम हुई है और यहाँ पे अगर आप देखोगे 48% से वाई ओ वाई डिक्लाइन है, ठीक है। इबिटा अगर आप देखोगे तो इनके 28% से बड़े हैं और यहीं पे अगर आप देखोगे मार्जिन इस क्वार्टर के अंदर 11.8% का रहा है। और वहीं पे इसके पीछे मेन रीज़न है कि यहाँ पे जो कॉस्ट सेविंग्स है ये सारी हुई है और इसमें से बहुत सारी कॉस्ट ऐसी है जो यहाँ पे जैसे ही लॉकडाउन खुलेगा मैन पावर कॉस्ट वगैरह, ट्रांसपोर्टेशन की जो कॉस्ट होती है, अभी क्या है वर्क फ्रॉम होम में है ना ये सब खर्चे नहीं आते और ये टेक्नोलॉजी वाली कंपनियाँ हैं तो इनमें तो सारा काम घर से बैठे बैठे हो जाता है। बट जैसे जैसे वापस ऑफिस खुलेंगे रेंट वगैरह खर्चा बढ़ेगा और वो सारी चीज़ें होंगी। अच्छा, पैट इनका 31% से ग्रो हुआ है अगर आप देखोगे पिछले साल से, और इस बार जो मार्जिन रहा है वो 11.4% के रहे हैं, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें हैं। और अगर आप देखोगे तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट अगर आप देखते हो तो 1.5 टाइम से बढ़े हैं और यहाँ पे मार्जिन जो इस क्वार्टर में रहा है ऑपरेटिंग प्रॉफिट का वो यहाँ पे 9.6% रहा है। तो यही सारी चीज़ें। और डीएसओ का जो इंप्रूवमेंट है बेसिकली ये जो डेटर आउटस्टैंडिंग जो डेज होते हैं उसकी यहाँ पे बताया है। अगर आप देखोगे वो इंप्रूव हो गए, अभी 116 दिन की डेटर पेंडिंग है और यहाँ पे ये सारी चीज़ें। तो वो अभी मैंने आपको ये सब चीज़ें बताई। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये एफ वाई ट्वेंटी वन के लिए जो परफॉर्मेंस है ये आप देख सकते हो, जो रेवेन्यू की ग्रोथ रही है वो एकदम फ्लैट रही है, ठीक है। बट शेयर प्राइस में अगर आप देखोगे ना ये सत्ताईस बीस रुपये का स्टॉक था, ठीक है। इन लोग ने ना अभी सत्ताईस या अट्ठाईस रुपये पे बाय बैक किया था पिछले साल में अप्रैल मई के दौरान, और आज यहाँ पे फिक्स जो स्टॉक है ये एक सौ अट्ठाईस रुपये के भाव पे चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो ग्रोथ इन रेवेन्यू वो इतनी नहीं है जितनी ग्रोथ इन यहाँ पे शेयर प्राइस है। मार्जिन अगर आप देखते हो ग्रॉस मार्जिन वो यहाँ पे कम होते हुए दिखाई दिए हैं। ओवरऑल जो मार्जिन यहाँ पे इबिटा के मार्जिन है वो बढ़ गए हैं, ऑपरेटिंग प्रॉफिट के जो मार्जिन है वो यहाँ पे बढ़ गए हैं और यहाँ पे पैट के मार्जिन वो भी बढ़ गए हैं। प्रॉफिट अगर आप देखते हो तो वो भी बढ़ा है। ओवरऑल अच्छे खासे यहाँ पे ग्रोथ है।
ठीक है। बट यहाँ पे जो मेरे को ओवरऑल जो चीज़ें अच्छी लग नहीं लग रही है वो यहाँ पे रेवेन्यू के यहाँ पे फ्रंट पे अगर अपन देखते हैं तो वो है। वहीं पे अगर अपन क्वार्टर फोर की बात करें तो जो रेवेन्यू है वो यहाँ पे पिछले साल से और पिछले क्वार्टर दोनों ही से यहाँ पे कम हुआ है, ठीक है, जो कि मेरे को अच्छा नहीं लगा। अगर आप देखोगे नज़ारा के अंदर पिछले साल से तो रेवेन्यू बढ़ा है, बट यहाँ पे अगर आप देखोगे तो पिछले क्वार्टर से ज़रूर कम हुआ है। तो इसने तो क्यू ऑन क्यू और वाई ओ बेसिस पे भी यहाँ पे नेगेटिव परफॉर्म किया है। मार्जिन फ्रंट पे भी नेगेटिव परफॉर्मेंस है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट अगर आप देखते हो तो यहाँ पे नेगेटिव परफॉर्मेंस है अगर आप पिछले क्वार्टर से कंपेयर करते हो तो। और वहीं पे जो कैश प्रॉफिट है वो भी यहाँ पे कंपनी का कम हुआ है। तो वो सारी चीज़ें जो मेरे को थोड़ी बहुत यहाँ पे अभी यहाँ पे लग रहा है कि मेरा जो एक्सपेक्टेशंस थी कि यहाँ पे रिजल्ट के लिए एक और वेट करना चाहिए, वो यहाँ पे साफ साफ दिख रहा है और वो सारी चीज़ें हैं। बाकी अगर अगर अपन देखेंगे तो ये वापस समरी है और यहाँ पे थोड़े बहुत चार्ट बेसिस में क्या क्या चीज़ें कम हो रही, क्या क्या ज़्यादा हो रही है, ये आप देख सकते हो कि देखो वाई ओ वाई बेसिस पे तो कंपनी की परफॉर्मेंस अच्छी रही है, ठीक है ना। अगर आप देखते हो तो यहाँ पे ओवरऑल यहाँ पे अच्छी रही है एक्सेप्ट रेवेन्यू, बट यहाँ पे रेवेन्यू पे भी मेरा कंसर्न रहेगा ही रहेगा। और आने वाले टाइम में क्या रहेगा ना कि थोड़ी बहुत जो नई रेवेन्यू स्ट्रीम्स चालू हो रही है, जो दो अभी ऐप लॉन्च हुई है, चैलेंजेस एरिना है और वो जो ऑनमो है, उसके कारण थोड़ा बहुत रेवेन्यू बढ़ेगा। अच्छा, कंपनी ने यहाँ पे रोबो का इन्वेस्टमेंट किया था, शेयर बायबैक किया था, उसके कारण यहाँ पे कैश बैलेंस कम हुआ है। और वहीं पे फाइनेंशियल समरीज में अगर आप देखोगे लगभग सभी चीज़ें क्यू ऑन क्यू बेसिस पे यहाँ पे रेड में है, एक्सेप्ट यहाँ पे मैन पावर कॉस्ट, जो कि यहाँ पे ओवरऑल वो तो ठीक है क्योंकि सिचुएशन ही ऐसी थी कि यहाँ पे ऑब्वियसली कॉस्ट तो कम होने वाली थी, बट इबिटा मार्जिन फिर भी यहाँ पे क्रिटिकल सिचुएशन में रहते, कॉस्ट कम होने के बाद भी अगर ये मैन पावर कॉस्ट कम नहीं होती तो यहाँ पे इबिटा मार्जिन और ज़्यादा कम हो जाते। तो लगभग आप यहाँ देखोगे तो मेरे को ये जो सारी चीज़ें हैं वो थोड़ी यहाँ पे जो क्वार्टर थ्री की परफॉर्मेंस है वो पसंद नहीं आई है। और यहाँ पे मेरे को लग रहा है जो गेम लॉन्च के कारण थोड़ी बहुत रैली आने वाली थी वो भी अब नहीं आएगी, और ये सारी चीज़ें हैं। अच्छा, उसके अलावा अगर आप देखोगे रेवेन्यू बाय मैट्रिक्स इनका कहाँ कहाँ से काम होता है, तो ये लोग जो सबसे ज़्यादा बिजनेस लाते हैं वो यूरोप से लाते हैं। अगर आप देखोगे सिक्सटी परसेंट का बिजनेस इनका यूरोप से आता है। फिर यहाँ पे अगर आप देखोगे इंडिया से जो बिजनेस आता है वो अगर आप देखोगे तो लगभग यहाँ पे फोर्टीन परसेंट का आता है। फिर मिडिल ईस्ट एंड एशिया से जो आता है वो सेवनटीन परसेंट, और बाकी थोड़ा बहुत बिजनेस अमेरिका से आता है। अच्छा, प्रोडक्ट से अगर आप देखोगे इंफोटेनमेंट टोन्स का जो इनका बिजनेस है जो अगर आप देखोगे थर्टी सेवन परसेंट का है, वीडियोज़ का जो बिजनेस है इनका फोर्टी सिक्स परसेंट का है। कॉन्टेस्ट और लेगेसी गेम्स जो अभी ग्रो कर रहे हैं वो ये सारा बिजनेस है। देखो मैं एक चीज़ यहाँ पे बताता हूँ कि यहाँ पे नज़ारा जो है ना वो बेसिकली गेम और उसमें ही काम करती है, ठीक है, और ई लर्निंग और ई स्पोर्ट्स में काम करती है, ठीक है। और इनका जो मेन बिजनेस है ना टोन्स, रिंगटोन्स वाला जो होता है, और यहाँ पे वीडियोस का काम है। अब ये लोग क्या कर रहे हैं, गेम्स में घुसने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये अभी नई गेमिंग प्लेयर है और वो एग्जिस्टिंग गेमिंग प्लेयर बन चुका है, ठीक है ना। तो ये आप समझिए कि इनका मेन बिजनेस क्या है और नज़ारा का मेन बिजनेस में यहाँ पे ये फर्क है। अच्छा, क्वार्टर ऑन क्वार्टर कंपैरिजन अपने को देख के कोई मतलब नहीं है, ठीक है, वो तो सारी चीज़ें। प्रोडक्ट्स में यहाँ पे अगर आप देखोगे, मेरे को जो यहाँ पे इंपॉर्टेंट लगता है कि यहाँ पे जो कॉन्टेस्ट लेगेसी गेम्स है, अगर कॉन्टेस्ट का जो अगर आप देखोगे तो वो यहाँ पे शेयर कैसा रहा है, नाइन पॉइंट फोर परसेंट से ये शेयर ओवरऑल कम होता दिखाई दिया और यहाँ पे कॉन्टेस्ट का भी शेयर कम हुआ है। तो यहाँ पे ये मेरे को चीज़ वापस अच्छी नहीं लगी कि यहाँ पे उन ये दो जो तीन चार सेगमेंट्स है ये अंडर परफॉर्म कर रहे हैं।
अच्छा, कैश पोजीशन अगर आप देखोगे तो बेसिकली कंपनी ने बताया है, और वहीं पे अगर आप देखोगे ओवरऑल यहाँ पे Q1 से लेके अभी तक अगर आप कैश पोजीशन देखते हो तो यहाँ पे काफ़ी यहाँ पे बढ़ गई है, बट यहाँ पे पिछले क्वार्टर से कंपेयर करते हो तो यहाँ पे ये सब प्रॉब्लमेटिक हुआ है, क्योंकि यहाँ पे कंपनी ने नई कंपनीज वगैरह एक्वायर की और वो सारी चीज़ें हैं, और कस्टमर एक्विजिशन और बाईबैक वगैरह किए थे, और यहाँ पे रोबो का इन्वेस्टमेंट और वो सब चीज़ें हो रही है, तो वो सब चीज़ों का यहाँ पे ओवरऑल यहाँ पे इम्पैक्ट आ रहा है। अच्छा, कंपनी ने पिछली बार भी डिविडेंड दिया था, इस बार भी डिविडेंड दिया है, 1.5 रुपीज़ पर शेयर का यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस किया है। कुछ रेशोज़ की अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो इंटरनेशनल रेवेन्यू का शेयर है वो यहाँ पे अभी भी स्टेबल ही है, 85 से 84% के लगभग ही चल रहा है, कोई खास ग्रोथ नहीं है। ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन के अंदर जहाँ पहले 56-55% के होते थे वो सीधा 50% पे आ गए हैं, जो मेरे को थोड़ा ख़राब लगा। और वहीं पे अगर आप देखोगे रेवेन्यू पर शेयर यहाँ पे जो पर एम्प्लॉई है वो बढ़ गया है, मतलब वो भी ठीक ठाक ही रहा है, कोई फ्लैट ग्रोथ है। एग्रीगेट एम्प्लॉई कॉस्ट वो थोड़ी कम हुई है बिकॉज मैंने आपको बताया था कैसे हो रहा है। ऑपरेटिंग यहाँ पे प्रॉफिट जो है यहाँ पे पहले कंपनी लॉस में थी, अभी अभी आई है, बट यहाँ पे जो यहाँ पे ग्रोथ 12% की ग्रोथ एफ वाई ट्वेंटी वन में करी थी क्यू वन के अंदर, वो जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है वो यहाँ पे कम होता हुआ दिखाई दिया है। और बाकी अगर आप देखोगे डेज सेल्स आउटस्टैंडिंग जो है वो बेसिकली कम होती हुई दिखाई दे रही है। तो ओवरऑल यहाँ पे जो सिचुएशंस है वो यहाँ पे ठीक ठीक ही है। अगर आप देखोगे बहुत ही डिसेंट और फ्लैट ग्रोथ है, और यहाँ पे कुछ कुछ फ्रंट पे कंपनी ने खराब भी परफॉर्म किया है, जो मेरे को यहाँ पे थोड़ा यहाँ पे कंसर्न्स रेज करते हैं। अच्छा, बाकी अगर आप देखोगे शेयर होल्डर्स फंड वगैरह तो वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते हो। लाइबिलिटीज़ जो है बेसिकली नेट डेट फ्री है, जो कि मैंने ऑलरेडी बताया। अगर आप देखोगे इनकी करंट लाइबिलिटीज़ जो है वो 198 मिलियन की है, और वहीं पे अगर आप जो इनके पास कैश पड़ा है वो 2600 मिलियन का कैश पड़ा है, तो मतलब नेट डेट फ्री कंपनी है और ये सारी चीज़ें हैं। अच्छा, इसके अलावा जो मेरे को एक यहाँ पे बात बतानी है आपको वो है यहाँ पे थोड़ी बहुत एक्विजिशंस के बारे में जो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कंपनी ने क्या क्या एक्विजिशंस किए हैं जिसके बारे में आपको जानना चाहिए। तो ये देखो, ये कंपनी ने ना एक तो ये रोबो का यहाँ पे जो इसका स्टेक खरीदा था, ठीक है, 25% स्टेक पिछले साल मई 20 में खरीदा था, और अभी भी यहाँ पे और 25% कंपनी स्टेक खरीद सकती है, ठीक है, तो वो यहाँ पे इनके पास ऑप्शन है। और उसके अलावा कंपनी ने यहाँ पे जो एक और कंपनी खरीदी थी उसका नाम है, अगर अपन देखेंगे तो ये एपलैंड वगैरह खरीदा था। एपलैंड में यहाँ पे कंपनी ने थोड़ा बहुत अपना ना वो उसकी वैल्यूएशंस वगैरह भी कम करी और वो सारी चीज़ें हैं। और इसके अलावा भी एक कंपनी जो खरीदी थी आई थिंक सो एक और कुछ था इनके पास जो इन लोग ने नया ख़रीदा है, तो वो सारी चीज़ें। बाकी यहाँ पे मैंने आपको ओवरऑल पोजीशन बताई है कि यहाँ पे क्या क्या हो रहा है, कैसे कैसे हो रहा है। तो यहाँ पे जो फिनेंशियली जो परफॉर्मेंस है वो थोड़ी वीक रहती है, बट यहाँ पे अगर आप देखोगे यहाँ पे जो ग्रोथ प्रोस्पेक्ट है मेरे को थोड़े अच्छे लग रहे हैं, तो यहाँ पे बाय ऑन डिप्स अगर जो स्टॉक आप, आप लोग बोलते हैं ना वो यहीं से ऐसे ही बनेगा, ठीक है। तो अभी अपन आते हैं थोड़ी बहुत यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न में चेंजेस वगैरह जान लेते हैं और क्या क्या सब चीज़ें हो रही हैं, और थोड़ा बहुत टेक्निकल के बारे में भी बात कर लेते हैं।
हाँ, और एक और बात मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा कि ANIL SINGHVI जी जो हैं, जो यहाँ पे जी बिजनेस के अभी एमडी हैं, मैनेजिंग एडिटर हैं, उन्होंने स्टॉक को चूज़ किया था, ठीक है। थोड़े दिन पहले उन्होंने कवरेज स्टार्ट किया है, तो उसका भी मैं बता देता हूँ उनका कितना टारगेट प्राइस वगैरह है, वो भी मैं आपको शेयर कर दूंगा। बट अभी अपन यहाँ पे देख लेते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न में जो मेरे को एक और ख़राब बात लग रही है, प्रमोटर्स का स्टेक यहाँ पे कम हुआ है और लगातार यहाँ पे प्रमोटर्स पिछले तीन क्वार्टर से अगर आप देखोगे तो यहाँ पे कंपनी में प्रमोटर्स अपना स्टेक बेचते आ रहे हैं, जो कि ख़राब बात है। डी आई आई इसका स्टेक बिल्कुल यहाँ पे अगर आप देखोगे two point nine seven percent से स्टेक यहाँ पे one point zero point zero one रह गया है, ठीक है। ये सब कंसर्न्स मेरे को फ़र्क पड़ते हैं। वहीं पे जहाँ पे डी आई आई में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे भी स्टेक उनका कम हुआ है और यहाँ पे जो पब्लिक का स्टेक है ऑब्वियसली बढ़ता जा रहा है। अच्छा, डी आई आई की अगर मैं बात करूँ ना तो यहाँ पे राकेश झुनझुनवाला ने एक बार यहाँ पे इन लोग ने एक मीटिंग अटेंड करी थी और उस कारण से बहुत ज़्यादा स्टॉक में रैली आई थी, तो वो सारी चीज़ें हुई थी। बाकी यहाँ पे क्या है कि ओवरऑल तो यहाँ पे जो कंसर्न्स हैं अगर आप देखोगे, मतलब यहाँ पे है ना पॉजिटिव्स कम है और नेगेटिव ज़्यादा है, तो ये सारी चीज़ें। और अगर आपको इसको नज़ारा से कंपेयर करना है तो अपन वो भी कंपेयर कर लेते हैं। देखो अभी जो इसका पी है वो थर्टी वन का पी है, ठीक है। और वहीं पे अगर आप इसका EBIT price to book ratio देखते हो टू पॉइंट टू एट का है और इसकी जो बुक वैल्यू पर शेयर आती है वो फिफ्टी सिक्स की आती है, मतलब टोटल एसेट्स डिवाइड बाई अगर अपन शेयर से करते हैं तो वो बुक वैल्यू कहलाता है। ईवी टू इबिटा रेशियो यहाँ पे वन सिक्सटीन पॉइंट एट का है। अब अगर आप इसको नज़ारा से कंपेयर करते हो ना तो, तो उसका जो पी है ना वो फाइव सिक्सटी एट का है, ठीक है। और यहाँ पे उसका EV to EBITDA ratio ninety one का है, प्राइस टू बुक रेशियो उसका भी ज़्यादा है, ठीक है। तो कंपैरेटिवली तो ये नज़ारा से ये सस्ते वैल्यूएशंस पे, पर नज़ारा गेमिंग बिजनेस में है, ONMOBILE गेमिंग बिजनेस में आ रही है, ये एक बहुत बड़ा यहाँ पे वो एक फ़र्क है। और यहाँ पे जो फाइनेंशियल्स ही यहाँ पे अगर आप देखोगे तो नज़ारा ने ओवरऑल अच्छा परफॉर्म किया है। और यहाँ पे अभी क्या हो रहा है, प्रमोटर भी स्टेक कम कर रहे हैं, D I I, F I I सब स्टेक कम कर रहे हैं, तो यहाँ पे कॉशियस होने की बात है। और यहाँ पे जो लॉन्चेस वगैरह हो रहे हैं ठीक है, वो सब बातें अच्छी है, बट मेरे को यहाँ पे जो ओवरऑल क्या सिचुएशन लगती है कि यहाँ पे एक बार अपने को बिल्कुल वेट करना चाहिए, बट इसको ट्रैक पे रखो। अगर अस्सी नब्बे रुपए या फिर इस तरह के जो भाव आते हैं तो तब यहाँ पे एक अपन इसको बाय ऑन डिप्स कर सकते हैं। इसको और टेक्निकल में समझ लेंगे। अगर आप देखो कि इसकी जो यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट को यहाँ पे जो क्वार्टरली परफॉर्मेंस है, अगर अपन देखें क्वार्टरली जो परफॉर्मेंस रही है इस बार जो अगर आप देखते हो तो जो सेल्स है वो हर बार लगभग ये एक सौ चालीस करोड़ की यहाँ पे सेल्स रहती है, ठीक है। और वही सारी चीज़ें और वो पिछले लगभग कितने टाइम से वही चल रहा है। तो ग्रोथ प्रोस्पेक्ट यहाँ पे कंपनी के नहीं है। नज़ारा के अंदर जो ग्रोथ है वो यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं दिख रही। नज़ारा के अंदर डबल डिजिट की ग्रोथ थी, तो यहाँ पे ग्रोथ तो है नहीं। कंपनी बोल रही है सब कर रहे हैं वो सब कर रहे हैं। अच्छा, कंपनी के कस्टमर्स कम हो गए, वो मेरे को बहुत ज़्यादा डाउटफुल लगा और वो सब चीज़ें भी मेरे को लगी। तो ये सारी चीज़ें थी। अब अपन आ जाते हैं मेरे ओपिनियन पे और मैं आपको बता देता हूँ इसको कैसे क्या ट्रेड लेना है, क्या करना है।
चलिए, तो यहाँ पे अगर आप टेक्निकली यहाँ पे समझते हो ना तो मैं आपको थोड़ा बताता हूँ। ये जो एक बार बार ये जो बन रहा है, ये यहाँ पे अभी बॉटम हुआ, फिर वापस ये रेजिस्टेंस बनता है और अब क्या हुआ, ये वापस नीचे गिरा था, ठीक है। और अभी यहाँ पे शेयर के जो रिजल्ट्स आए हैं इस कंपनी के, तो उसके कारण भी यहाँ पे थोड़ा बहुत नीचे गिर सकता है, ठीक है ना। तो ये वापस एक है ना ऐसा जोन आ गया है कि ये जो ये रेजिस्टेंस भी है और यहाँ पे थोड़ी बहुत अभी अपने को कॉशियस भी होने की ज़रूरत है। तो एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर्स कोई शॉर्ट टर्म के लिए बैठा है तो वो यहाँ पे एक बार है ना इससे पीछे हो जाए। देखो बाकी अभी यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें बन रही थी, बट वापस क्या है, ये स्टॉक मेरे को लग रहा है कि एक बार नीचे तो आएगा ही आएगा रिजल्ट्स के और इन सब चीज़ों के चलते। और इसमें अपने को फिर क्या करना चाहिए, मैं छः महीने का चार्ट लेता हूँ जहाँ पे मेरे को लग रहा है जो एक अच्छा खासा जो अभी अगर आप देखोगे तो जो जोन बनता है ये एक बहुत ही अच्छा सपोर्ट जोन है। 100 से 90 का एक जो जोन है वो यहाँ पे बहुत ही बहुत ही सिंपल जोन है जो यहाँ पे अचीवेबल है। और वहीं पे अगर अपन देखेंगे पिछले तीन महीने में अगर ये जोन कभी आया है क्या, तो आई थिंक शायद ये आया भी है। अगर आप देखोगे तो ये जोन बहुत बार आया है और बार बार ये ना ये जाता है 124, 125 और नीचे आता जाता है। ये अगर ऐसे दो बार हुआ है और अभी 130 गया है कुछ रिजल्ट्स वगैरह और गेम लॉन्च के चक्कर में। तो ये सारी चीज़ें, तो इसको यहाँ पे अगर जो बाइंग कैंडिडेट बनता है ना किसी के लिए भी थोड़ा रिस्की है। देखो मैं हमेशा बोलता हूँ कि इन बड़े-बड़े जो, जो ये मल्टी बैगर स्टॉक्स होते हैं ना, इनमें ज़्यादा पैसा नहीं लगाना चाहिए, बहुत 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 कम लगाना चाहिए। मैं अगर आप मेरे से पर्सनली पूछते हो तो मैं इतना लगाता हूँ कि जितना मैं एक H D F C bank में अगर मैं पैसा डालता हूँ महीने भर के लिए, और अगर मैं उसमें कितना कमा पाऊँगा, मैं उतना जितना मेरा प्रॉफिट होता है ना एक बड़े स्टॉक से, उतना मैं यहाँ पे डालता हूँ, ठीक है ना, क्योंकि मुझे ज़्यादा आग से खेलने का शौक नहीं है, ठीक है। ये मेरे को इसलिए लगा क्योंकि आने वाले टाइम में ग्लोबली यहाँ पे गेमिंग की डिमांड है, बट कंपनी ने आज तक ग्रोथ अभी हासिल नहीं करी है। तो एक यहाँ पे शॉर्ट टर्म के लिहाज से मैं बता सकता हूँ नब्बे रुपये पे इसको आप बाय करो, ठीक है, और सौ एक सौ चौबीस के लगभग यहाँ पे आप इसको बेचो, ठीक है। तो रिजल्ट के चलते यहाँ पे आराम से ये प्रॉब्लम आएंगी और ये सब डिप्स भी आएंगे और अच्छे खासा मिलेगा। तो यहाँ पे एग्जिस्टिंग भाग पे तो बिल्कुल बाय नहीं बनती है, और किसी ने यहाँ पे होल्ड कर रखा है तो इसको बेच दे, ठीक है। अच्छा, राकेश झुनझुनवाला यहाँ पे बीच में एक उनने मीटिंग अटेंड करी थी इन्वेस्टर की कि यहाँ पे हम लोग को इन्वेस्टमेंट वगैरह करना है, बट उनने कोई इन्वेस्टमेंट किया नहीं है, पहली बात तो ये। दूसरी बात ये, राकेश झुनझुनवाला ऑलरेडी यहाँ पे गेमिंग में नज़ारा Technologies लेके बैठे हैं, और दूसरा उनके पास डेल्टा कॉर्प है जो कसिनोज के बिजनेस में लगभग एक सिमिलर काइंड ऑफ यहाँ पे अम्यूजमेंट और एंटरटेनमेंट का बिजनेस है। तो ये सारी चीज़ें ONMOBILE में अभी तक तो उनने कोई डील करी नहीं है। तो ये मेरा पूरा टेक्निकल था और यहाँ पे FUNDAMENTAL था, कंपनी के बारे में सब कुछ बताया, क्या क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं वो भी बताया है। एक बाइंग ऑन डिप्स का एक अच्छा कैंडिडेट है, और NEXT NAZARA TECHNOLOGIES तो ये क्या पता बनेगा नहीं बनेगा, बट यहाँ पे अपन अगर आपको नज़ारा के अलावा यहाँ पे देखना है तो ये एक अच्छा स्टॉक हो सकता है, बट यहाँ पे करंट लेवल्स में बिल्कुल बाय मत करना और थोड़ा ये रिस्की बैट हो सकता है। चलिए, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए सभी लोगों के साथ। मैं मानता हूँ कि इस पर बहुत ज़्यादा डिटेल्ड एनालिसिस कर लिया है, और प्लीज़ हमें सब्सक्राइब करें, टेलीग्राम पे ज्वाइन करें और इंस्टा पे फॉलो करें। Thank you so much.